हेलो दोस्तों स्वागा था सवका मेरे इटी चनल लिजी फ़ल्मिन टिक पर यह मेरा लोग का देशी मुर्गियों का वेज जो आप देख सकते हैं आपके सामनी आज मैंने इनका नीचे देख सकते हैं पुरा इनका बीट था सब मैंने सफा कर दिये नया जो धान का चिलका होत आप लोग कमेंट को जरूर बताएगा आप लोग बताओ ने तो मुझे पता नहीं चलता है पूरा मैंने इस पर दिया और इनके बारे में कुछ भी आपको चान करें चाहिए तो आप मैंसे कमेंट केंगा जान सकते हैं आप लोग मेरा वीडियो को तो देखते हैं जरूरे बट लाइक नहीं करते हैं प्लिस लाइक किजेगा शेयर किजेगा मैंने इनको अभी खाना नहीं दिया है अब अपना घार में पाल सकते हैं स्वटा सावी अगर बारा फुट का बारा फुट करें इसमें पाल सकते हैं लोकल प्यूर अंडा आप अपना घर में पाल के दिला सकते आसान है इनको आप अपना घर का वेश्टेज खाना भी खिला सकते हैं अपिवर। अब पाल्या जो धान है चावल है उसके बार अप्रस्ट्रा जो भी आपका घर का वेश्टज हो भी खिला सकते हैं घास खिला सकते आपको पहले इनका एक महीने तक आपको इनको दाना खिलाना पड़ेंगा तो इनको जो ग्रोफ्थ वह नहीं आएगा और लग यह नहीं होंगे छोटा में आपको एक कम से कम एक महीने तक आपको इनको दाना खिलाना पुड़ेगा उसके बाद आप लोग जो भी आपको खिलाना है आप खिला सेब्ते यह मेरा फारम जो है असम सेलचर में ही है और आप लोग बहुत दुल दुल से बिहार से दिल्ली से बुम्बे से आप लोग मुझे कॉमेंट करते हैं कि आपको चाहिए तो सो में इतना दूर तक आप लोगों को भेज नहीं पाऊंगा आप लोग पहले जान लेजिए कि यह कहां का फ़रा में आपका लोकलेटी में जो भी है आप उनसे भी खरी सकते है और मेरा जो एरिया में 100 किलमेटर आसपासी तक ही पहुचा सकता हूँ उससे ज्यादा दूर तक में पहुचा नहीं सकता हूँ इतना एवलेबल मेरे पास फैसिलिटी नहीं है इनके बारे में आपको आपको कुछ भी दूसरा जानकरी चीए हो ता आप मुझसे कमेट करें जान सकते है तो थेंक्यू सो माँच मेरा वीडियो को लास्टोग वाच करने के लिए धन्यबाद आसब का और आप लोग मेरा चैनल को लाइक किजिए शेयर किजिए और सब्सक आप